नमस्कार दोस्तों, मैं मयूर सूर्यवंशी आपका मित्र स्वागत करता हूं सूर्यवंशी एकेडमी के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का। दोस्तों, आशा करता हूं कि पिछले सभी वीडियो जिसको मैंने ऑडियो लेक्चर के माध्यम से बनाया था वो सभी आपने सुने होंगे और आपके वो काम में भी आए होंगे। आज का जो टॉपिक लिया है, आज हम जानने वाले हैं राजनीतिक विचारधाराओं के बारे में। राजनीतिक विचारधाराएं ऐसी जिसे आपको पढ़ के बहुत इंटरेस्ट आएगा, या कई बार आप जब पॉलिटी पढ़ते होंगे या किसी अन्य प्रकार की किताब पढ़ते होंगे, इतिहास पढ़ते होंगे, तब आपको कुछ शब्द बहुत परेशान करते होंगे। जैसे कि आपके सामने कभी कोई शब्द आ गया कि श्रमिक संघवाद क्या होता है या अराजकतावाद क्या होता है। इस प्रकार से अगर आपसे कोई पूछता है सामंतवादी व्यवस्था के अंदर ये वाली बातें थी तो सामंतवाद क्या होता है, उदारवाद हो गया, पूंजीवाद हो गया, या फिर एक नया टॉपिक और आता है कि प्रारंभिक समाजवाद क्या था। एक और शब्द आता है फेबियनवाद, तो फेबियनवाद के बारे में हम जानेंगे आज, मार्क्सवाद के बारे में, गिल्ड समाजवाद के बारे में, नाजीवाद के बारे में। नाजीवाद से तानाशाही जुड़ी हुई है तो उसको भी समझ लेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि फांसीवाद के अंदर क्या था। तो इस प्रकार से ये प्रमुख राजनीतिक विचारधाराएं, जिसमें हमारा एक माओवाद भी आ जाएगा, माओवाद से निकल के मार्क्सवाद आ जाएगा, तो बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हैं, तो इन सभी को आज हम जानने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों क्लास स्टार्ट करते हैं। उदारवाद के विषय में जानने के लिए हम स्लाइड्स का उपयोग करेंगे।
उदारवाद। अब अगर उदारवाद के विषय में बात करें तो उदारवाद आधुनिक यूरोप में पुनर्जागरण के जो दौर था, जिसमें धार्मिक सुधार आंदोलन चल रहे थे तथा औद्योगिक क्रांति के जो परिणाम स्वरूप वहाँ पे जो भी परिवर्तन आया था, उस दौरान ये शब्द सामने आया था। उदारवाद ने धार्मिक अंधविश्वासों एवं उनकी जो संकीर्णताओं पर आधारित अपने पूर्ववर्ती विचार जितने भी थे उनकी आलोचना करते हुए राजनीति का लक्ष्य व्यक्ति के उत्थान को बताया एवं इसके लिए व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकार एवं मूलभूत स्वतंत्रताओं को सुनिश्चित करने पर भी जोर दिया गया। अपनी उत्पत्ति एवं विकास के प्रारंभिक चरणों में उदारवाद का स्वरूप नकारात्मक भले ही नजर आता है, परंतु यह व्यक्ति के कार्यों में राज्य द्वारा कम से कम हस्तक्षेप के पक्ष में था। अर्थात कि व्यक्ति जो भी काम करता है उसमें राज्य का हस्तक्षेप कम से कम हो। एडम स्मिथ, बेथेलम तथा हर्बर्ट स्पेंसर आदि विचारकों का कहना है कि आर्थिक कार्यों में जो हस्तक्षेप रहित राज्य होता है ये उसके पक्षधर रहे हैं। वर्तमान शताब्दी के प्रारंभ में जैसे हमारे पास जे एस मिल हैं, ग्रीन हैं, लस्की हैं या मैकाइवर आदि जो राजनीतिक विचारक हैं, इन्होंने उदारवाद को एक सकारात्मक रूप प्रदान करते हुए व्यक्ति के उत्थान के लिए राज्य की समन्वयकारी एवं आर्थिक क्षेत्रों में नियंत्रण की भूमिका पर जोर दिया है। तथा अमेरिकी अर्थशास्त्रियों किन्स हो गए या गॉलब्रेथ हो गए ने अर्थव्यवस्था पर राज्य के नियंत्रण को आवश्यक भी बताया है।
अगर साधारण शब्दों की बात की जाए तो राज्य का हस्तक्षेप होना या राज्य का जनता के ऊपर हस्तक्षेप न होना, यही उदारवाद के कुछ पहलू हैं। अगर हम इसके नकारात्मक स्वरूप की बात करें तो ये बोलता है कि जनता के ऊपर राज्य का हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, परंतु सकारात्मक पहलू की बात करें तो ये कहता है कि हाँ, अर्थव्यवस्था पर राज्य का नियंत्रण आवश्यक है। तो इस प्रकार से उदारवाद को हम समझ सकते हैं।